मुझे लेक्षर में हम लोग ब्रेक इवन है अनालिसिस और उसके निमेजिकल सॉल्ट कर चुके हैं जो मैंने करा हैं सारे गेड के हैं और उसमें एक तरनेस्टनल नुमेरिकल भी था वो काफी इंपोर्टन एक झनक्यूसमे कर चाहिए ए सारे कॉंसेट् लियर होते हैं लेट्स हम बात करने वाले हैं इंवेंटरी की, तो इंवेंटरी स्टाट करेंगे यहाँ पे, यह बहुत इंपोर्टन कोई टॉपिक है, यह गेट यह दोनों में बहुत आता है, और सबसे में चीज यह प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और स्टेडर कॉल्टी, यह दोनों सब्जे देखेंगे, इंवेंटरी काफी इंपोर्टन टॉपिक है यह, सबसे पहले इंवेंटरी होता क्या है, एक चीज आप में बताना चाहूँगा, आप जो इसकी नोट से वो डिस्क्रिप्शन में जाके डाउलोड कर सकते हैं, और आप देखेंगे कई सारा कॉंटेंट जो है, मेरा आप उस नोट में पा सकते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में जाईए और नोट जाउलोड कर लीजिए, आप उससे रिफर करें ज्यादा सही रहेगा, तो सबसे पहले चीज इंवेंटरी होती क्या है, तो इंवेंटरी के डिफिनीशन के बाद करें, तो इंवेंटरी एक किसी भी टाइम पर अबलेवाल होता है, जो किसी भी टाइम पर अबलेवाल हो, वो इस टाउक होता है, इंवेंटरी, अब इंवेंटरी में, अगर हम, मैं लीजिए, अगर हम कोई प्रोड़क्ट लाँच कर रहे हैं, तो उसमें हमारे पास इंपूट रहेगा, और प्रोसे बाइस को देखते हैं किसी भी प्रोड़ट के लिए इंपुट रहाएगा किसी प्रोड़ट के लिए इंपुट को मॉटुट में करते हैं बीच में जो हमारा आता है उस पर जो भी प्रोसेस करते हैं इसको हमारा हो सकता है रोम मेटेरियल या फिर मा главное में मशीन पॉटवर यह पर लेक्षर किया था तो अब यहां पर हम इड्वेंटर की बात कर रहे है तो कि स्टॉट exerc TV का इसिप्रक शatyक। इस्टोक यह हमारा raw material हो सकता है या फिर next हमारा जो भी product final product बन रहा है वह हमारा हो सकता है इसको भी inventory ही बोलेंगे क्योंकि हमारा stock ही एक तरह से होता है इसका main purpose यह होता है जो हमारे पास यह stock available है इसको हम future में यूज करने वाले हैं तो चाहे raw material हो या final product हो, यह दोनों inventory होते हैं, इसके अलाबा, अगर हम raw material को output में convert कर रहे हैं, तो उसके बीच की कई सारी process होती होंगी, तो जो बीच की process होती है, तो उसको हम work in process बोलते हैं, जो भी हमारा product होता है, उसको हम work in process बोलते हैं, यह इंपूट से जब स्टार्ट करेगा और उर्पूट में पहुचेगा, तो जो भी बीच की step होंगे, जो यहां से, जो कनमाठ होते हुए जाता होगा, इसको हम work in process बोलते हैं, तो यह work in process बोलते हैं, तो यह work in process बोलते हैं, यह भी हमारा inventory होता है, इसी तरह गर हम assembly line production कर रह होंगे, inventory हमारे पास जो भी stock होता है, किसी भी time पर उसको हम inventory होलते हैं, इसका main purpose होता है, इसको future में यूज करने वाले हैं, अभर चेज जो हम पढ़ते हैं, उसको कोई नो कोई purpose होता है, inventory पढ़ने कहमारा main purpose क्या है, वो देखेंगे, so हमारे बास input था, इसको हम output में, अगर, अब माली जी, अगर input को option convert करने में, total हमको 10 दिल लगते हैं, अब यह जो input हमारा, जो मैंने अभी 2-3-4 चार्ची जगी न आई थी, तो यह जो हमारा input है, यह कही बार से export कर रहे होंगे, import कर रहे होंगे, जहां से हम इसको इंपोर्ट कर रहे होते हैं, वो कोई company हो को सकती है, वहां से हमारे पास यह अग अगर बदलने में, हमको 10 दिल लगते है, तो 10 दिन में जब इसको बदल नहीं है तो हमारे पास जो इंपूट होगा मुझा जो रॉम मठेरियल होगा यह spent होता रहेगा, यह हमारा खर्च होता रहेगा, इसके बात होगा क्या, कि जब यह हमारा total दसमा दिन हो रहा है, अगर आपने यह raw material बाहर से नहीं मगवाया है, तब होगा क्या, यह हमारा input है, इसको input नहीं मिल पाएगा, और जो हमारा plant है, वो सट डाउन हो जाएगा, क्य क्या हमारे पास raw material नहीं आएगा है, तो हमको चाहिए क्या कि हमारा यह raw material है, यह खत्म होने के पहले ही हमारे पास तो आपस आ जाए नहीं है, जो इसको स्टाउक है, तो inventory पढ़ना इसलिह ज़िए जरूरी है क्या है, अगर यह raw material है, अगर यह खत्म हुए तो our product भी नहीं कि में चीज तो यह है तो इन्वेंटरी हमारे पास खत्म नहीं होने चाहिए अब देखेंगे यहाँ पर इन्पुट हमारा जो है यह दस दिन इसको लग रहे है अब और बदलने के लिए अब जैसे हमालिये दसमें दिन आया आपने और किया कि हमको यह इन्वेंटरी हां से प इस पे प्रोस्सिंग होती है ट्रास्पोर्टेशन होता है इस पे टाइम लगेगा तो जब तक आएगा तो आपका लगभग यह दसमें बार में दिना पाएगा तो मुला दो तीन दिन और एक्षा लग जाएंगे तब तक कि लिए हमारा प्लांट कहां से काम करेगा लग का जो है इसको ओडर करें टाइम पे अगर ओडर होगा तो टाइम पे हमारा प्लांट जो सब्डाउन नहीं हो पाएगा तो हमारे पास एक तरह की इन्वेंटरी बनी रहे इसके लिए हम इसको पढ़ते हैं नेक्स अमाद करने वाले इन्वेंटरी कोश्ट के बारे में चलिए हमारी पर्चेस कोश्ट सेकेंड होती है हमारी ओडर कोश्ट थर्ड होती है फोल्डिंग कोश्ट यह केरिंग कोश्ट लाश्ट होती हमारे बस सौटेज कोश्ट अब इन चारों जो कोश्ट हमारी होती इनके बारे में एक बात करेंगे यह चारों बहुत ही इनका यूजम नुमेरिकल में करने वाले हैं तो इनको ध्यांद देखिएगा सबस्ते हildel बात करते है पर्चेश को रहे हैं तो उसकी कुछ प्राई सोती होगी कि इतने रुपाई यूनिट थो हमपो purchased सीधी सीधी कोश्ट होती है आगे जो हम दूसरे तक मोले से कपनी से पर्चेस करते हैं तो सीधा से इसका फाउमला होता keeping purchase cost equal to price per unit into number of product जो हम order कर रहे हैं तो number of product तो purchase cost को हम सो करते हैं price per unit से price per unit और इसको अगर हम number of units से multiply कर देंगे तो हमारा total purchase cost आ जाएगी next हमारा था है order cost अब order cost होती कहा है पहले यह समझ लेते हैं माल जीए आपको कुछ order करना है raw material raw material अगर आपको order करना है तो सबसे पहले होगा क्या आप निकालेंगे tender newspaper में तो हमारी एक tender cost हो जाएगी आपको मेल करेंगे या फोन करेंगे आप भी उनको फोन करेंगे एक तुम्हारा फोन बहरा जो करते हैं कम्निकेशन कोश्ट इसको बोल सकते हैं यह हो जाएगा मैं एक इस्टेप बाइस्टेप आपको बदा रहा हूं कि इसमें होता गया है उसके बाद कुछ पेपर वर्ख होगा प्रोसिंग फोगा तो एक प्रोसेशिंग कॉच्ट इसी के अंदर आ जाती है कुछ पेपर वरक भी होगा अब सीधर चीधर तो आप उसको टेंडर पास तो हो बहुत पैसे लगेंगे तो हमारा पेपरवर्क भी इसी में आ जाएगा इसके बाद डेख फाइनल हो गया है अब होगा क्या आप जाए नहीं पें जोब्uchen हो एपनी कमनी होगी उसके भाष जाएगे जो भी प्रोड़क्ट होंगे आप उसको इंस्पेक्ट करेंगे कैसे प्रोड़क्ट है अब ऐसा दो है कि आप बस बैठे-बैठे वहीं पर इस बता दिये कि हाँ इतने प्रोड़क्ट बिजवा दो वह बिजवाएगा नहीं आपको आप पर जाना पड़ेगा आप या फिर आपको किसी पर भेजना पड़ेगा आप प्रोड़क्ट को पहले इस्पेक्ट करेंगे प्रोड़क्ट कैसे है तो इसमें इस्पेक्शन कॉस्ट भी आ जाती है अब कोई जाएगा तो वह पैदल जाएगा नहीं कोई भी कम्निकेशन कोई भी ट्रास्पोर्टेशन मीन का य लेती है इनमें होता क्या है यह सारी कोश्ट एड़ एड़ कर लेते हैं और इसकी जो यूनित होती है और कोश्ट की वह कोश्ट पर ओडर होती है हमको कुछ डेटा जो हमने वेरिकल सॉल्व करेंगों इसमें दिया रहे गा कि जैसे कि 500 रुपए पर ओडर है तो वह इन सारी क कोश्ट होती है उनका समेशन होता जो 500 होता है अगर हमको लिखा 500 पर ओडर लिखा हुआ है तो यह 500 होता क्या है यह जो सारी कोश्ट होती है इन सब कर समेशन होता है अब होता क्या है इसकी जो हमको टोटल ओडर कोश्ट निकालनी है तो हम इसको कैसे निकाल सकते हैं हमारे पास दिया रहेगा कि इतने रुपेज पर order cost है तो हम इसको असारी से निकाल सकते हैं अगर दिया रखा है इसके जो यूनिट होती है रुपेज पर order अब सीधा हम यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम number of order का multiply कर दें इस पर तो हमारी पास order cost आ सकती है तो number of into number of orders इसका multiply कर देंगे तो हमारी पास order cost आ जाएगे number of order कैसे निकालते हैं यह से हमने वेडिकल में देखेंगे तो यह हमारी होगी order cost नेक्स हमारा आता है holding cost अब सबसे पहले देखते होल्डिंग कोश्ट क्या होता है अब raw material कहीं से आ रहा है अब आएगा तो आपके पास आप उसको कहीं पर इस्टोर करेंगे अब इस्टोर करने के लिए अगर आपकी खुद की और इस्टोर हो जाएगा उसके लिए आप कुछ handling tools का यूज करेंगे या वर्कर यूज करेंगे तो इसमें handling cost आ जाती है अब ठीक है आपने इसको रख लिया अब होगा क्या कुछ प्रोड़क्ट आपका नुक्सान हो सकता है जैसे अगर कुछ चुहे खा गए या फिर कहीं पानी गिरा और वो पानी से खराफ हो गया या डैमेज हो गया तो इसमें एक और आजाती है तो सौटेश कोष्ट क्या होता है मालीजे आपके पास जो भी प्रोड़क्ट आप बना रहे है उसमें क्या हुआ कि उसका सौटेश हो गया आपके बास नहीं आपाया अब इसमें होगा क्या अगर आपके बास नहीं हो पाया तो मालीजे आपक जो प्रोड़क्ट पर्चेस करने आ रहे थे क्या करेंगे कुछ लोग होंगे जो आपस लौट जाएंगे ठीक इसमें कोई दिक्कत नहीं कुछ लोग होंगे जो अपना ओडर आपके पास दे जाएंगे और बोलेंगे कि ठीक है जब आए तो पहुंचा देना कुछ लोग वा और व्याट आपस लौट लोटके नहीं हैंगे वह गुट्विल लौशत में आ जाएगा गुट्विल लौट्विल लौश्ट हो जाएगा और दूसरा हो सकता है की जो प्रोड़क्ट हमारे पास अभी नहीं है अगर वो होते तो हम उनको सेलिंग करतें सुलिंग करके मारे तो एक होता है potential loss potential profit loss potential profit loss यहिप ही वर कि जो अभी होंगर होता तो हमारे पास क्शिमर तॉा रहा है लेकिन प्रॉडट नहीं है तो हमारे पास loss ही और से उल्स कि Potential loss स्को biggest यह प्रॉड़ इसले हमाना लॉप हो रहा है अगर होता तो नहीं होता तो यह potential profit cost हो गई goodwill cost हो गई अब हो सकता है कि आप इसके लिए अगर आपके बस shortage हो चुका है आप हो सकता है अब जो भी आपका transportation mean हो उसको और फास करें माली जेगर आप इसको पहले ट्रेंज से मगा रहे हो अब आप उसको सोचेंगे फ्लाइट से मगा देंगा की जल्दी आजाए तो एक तरह से फास्ट पॉस्ट फास्ट ट्रांस्पोर्टेशन एक तरह से आप इसके लिए आपको अलग सी पैसे खच करने पड़ जाए यह भी हमारा सौटिज कोश्ट में आ जाएगा का अब हो सकता है कि अभी नहीं है तो आप आपके मास् जो भी किस्ट्मर आते हैं आप उनको बोले की आप अऊडर कर दो हम कुश डिसकॉंट भी दे रहे हैं तो अगर आप discount देंगे तो इसमें आपका ही नुक्सार होगा हमारा एक discount अगर आप अवले वाल करा रहे हैं तो एक तरह सी यह भी हमारा loss होगा तो टोटल जोवारी shortage cost आजाएगी वो इन सब का समेशाल होगा अब shortage cost निकालेंगे कैसे उसके लिए भी सेम है हमारे पास जो average inventory रहेगी average shortage inventory कितनी inventory हमारी average time में sort हो रही है अब यह हमारे पास इसकी जो unit होती है और holding cost इन दोने किनिट सेम होती है इसके इन भी होती है rupees per unit per time इससे multiply कर देंगे हमारा shortage cost आजाएगी तो यह चार तबैकी cost है इनका हमें आगे यूज करेंगे हम आगे जब यूज करेंगे तो आपको यह और यादा clear होगा हम कैसे इसको निकालेंगे झालेंगे करेंगे झाल झाल करेंगे उसमें हमको यह सब जो चीजे रेटा दे रखा है इन सबसे हमको कोई मल्लम नहीं रहेगा हमको डायेट रुपीज जिया रहेगा जैसे की हमको ओर्डर काश में दे देगा की 500 पर और है हमको होल्डिंग काश दे देगा की 10 रुपीज पाज उनिट पर टाइम है सब्सक्राइब को यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह आपको अब्जेक्टि में काफी हल कर सकता है इसलिए मैंने यह आपको एक्स्पेंट किया है इसारी कीजिए आप नोट में देख सकते हैं नोट सब्सक्राइब कर लें ज्यादा सजी रहा है तो यह चारतरा की कॉस्ट हो गई इन में से सबसे यादा यूज हम करेंगे ओडर कॉस्ट का और होल्डिंग कॉस्ट का यह ज टास सी प्रिये शरणिएख और हैंसे दाख और होती है थैरा इसमें करेंग होती है दो पैरा है में हमारा पाइप लाएन लॉ को ट्राजी दिए बहुता है प्यादाल होते है दूसरा हमारा नॉमपर इसको मुट सेप्टिफां जोजे घर लाव सीजन पॉर्जवर एंट इस पेस्ट क्यात्व भी आरे मुट सेफंने नियुट भी साथ साथरा के मारे इंट्री होती है सबसे पहले वाद करते हैं ट्राशिट यह फाइब पाइब लाइब नियुटी जैसाद कि इसका नाभी होदारा है ट्राशिट मीन्स यह ट्रांजिशन पेजमें है थे हमारी इसके जब सेर एकारे सकते हो भालाई यह जार्की अपधनी से अड़ा है लnonतों सबस्किशना मता संसे ज़ंके गारते सकते कोने हो नापो कंच शेप्ती लीज महतों हुँआ है घ काश्टन में इसका तो इसका सिटुक कि स्टॉकि ज्योथ कि अगर व至 थे जो दिमांड घू रहे हैं यह हमारा लिद इस चेंज हो रहा है कर दो तो हमको तो ऊपर्ल थे आग्स पड़ती है को यह दो चीज दो वर्ड्र Taylor यूज किया है एक डिमांड किया है और अब लिट टाइम उज किया है कि दिभां intéress आप सब समझ गया हूं कर दीजिशन किए अब लिट टाइम एक वार्ड यूज लेammen नह नहीं कि दो जो हमारा मेरा कि अगर हम इंपट को लिए अब बदल रहे होती Otto जर्णुन लग रहा है उसको कही भार समागातिब वहनी इस तो आप ऐसा है unie हो वह उसक हमने और दुद Tुनंट अजाएगा उसनों कुछ टाइम लगता हुगा कि टो ऐसा तो आप अगता होगा तो हम उसको कुछ दिन पहले और कर दें के तो तो जब उसको कुछ दिन पहले और करते हैं, तो हमारा जो भी 2-3 दिन लगते होंगे, तो हमारा पी टाइम पर आ जाएगा, तो लेट टाइम होता है, जब हम जब तक में वो जो भी हमारा रामा टेल है, हमारे पास पहुंच जाएगा, तो अगर मान लीजे कि हम यहां से स्ट करते हैं, यह पिर हमारा जो भी प्रोड़क्त है वो एक इस्पेंट हो रहा है, यह हमारा रामतिल खर्च हो रहा है, यह अब लगता दे हमें इसके जीरो पहुंच जाएगा तक को वेट तो करेंगे नहीं, इसके तो हुआ है इसके बाइब तौक कि हम एक रहा है था तो हुआ है जुआ जो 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 चुआ है तो जब हमरा इस खर्च ओने वाला होगा तो जब हमरा इस खर्च पूरा एक दम जीरो हो गया तर हमने ओर्डर किया तो बाद भाद लगा इस तो आगा रहेगा तो जो टाइम लगता है तो हम इस की लिता करते हैं कि कि अधर्च पेले कि इसको अधर कर देते हैं तो आप नहीं पास तो जब कुछ बच्ची रहे कि टिप्रित है तभी इस को ऑईर कर देगी कि हमारे पास इन्मेंट्री बची है तब जटनी दिवार काम चल जाए तब यह तो कर देंगे तीह साथ आए ओप तो यहां पर I am मिल्मक्राम कर यहis tám तो अव्ही नया ताइम ज estado लेटाइन के पहुँचे अपना डिर्द नया ओर कर देते हैं कि हमारे पास न्या हमारे बार इसको के देते इसके राऍव़ तो यह था लए टाइम, तो सेप्टी स्टॉक रिए हम बात कर रहे हैं सैप्टी स्टॉक या बफरивает डिटोगी, तो यह वहीं इंवरड़ि होती है, जो हम अपने सौटे से बचने के लिए इसको यूज में रखते हैं, हमारे पास अगर डीमांड चेंज हो रहा है, डीमांड नेक्स्ट अर्ड सेजनल इन्वन्ट्रीः वेहित है कि सी सौक्ड मचर्णा नहीं काफी ज़ना जायगी और विवेणस कि molar हंआए इसनी तो अधर को काई सारे जीसकी डिमांड सीजन मेंकरीट 8 कुछ चीजा होती हैं यहां पर देखेंगे जैसे अगर कभी इस ट्राइख हो जाती है या कभी policy change हो जाती है किसी भी government की हो गई तो यह inventory केवल तभी काम में आती है जब कोई special तरह की demand आ जाती है जैसे की strike हो गई मार लीजे तो जब strike हो जाएगी तो हमारे पास इतना inventory होने चाहिए कि हमारा future का future में हमारे help कर सके तो इसको बोलते है anticipation inventory या फिर मान लीजे अगर गवर्मेंट की policy change हो गई तो उस policy साथ मैस करने में कुछ time लग सकता है तो उस time के लिए हमारे पास inventory के जो इंट्राओ इंट्री जो होती है उसको anticipation inventory बोलते है अब कई वार क्या होता है जैसे के एक जामप सम्झेंगे ऑप ज्यसे कभी कब़हर जब्स कि प्राइस की काफी ज्यदा बढ़ जाते है Quickly, then it beggars, when they have, aab like it on June, 10th week or night, के बाद होगा अब बारावजे के बाद होगा तो बाकी लोग क्या करेंगे जाएंगे विट्रोल पंप बारज में पहले और टंकी फुल करा लेंगे अब ऐसे में काओगा डिमांड वहाँ पे काफी जादा बढ़ जाएगी तो उसनमें कौन सी की इनवेंटरी काम में आती है एnytीस बेसन इनवेंटरी टही चालतला की हमारी हिमानेटरी हो गई invent BI को आब टरसे और क्लासिफाइब कर सकते है है क everyone होता है वो independent और दूसरा वैटाग डिपेंडेंडन तो जो हमारी पहले लिए होती है इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें इसके नाम ही बता रहा हिए इन्वेंटरी किसी दूसरी चीज पर डिपेंड करेगी तो डिपेंड करेगी तो इससे हम इसकी इसका बारे में असाली से पता कर सकते हैं डिपेंडेंट इन्वेंटरी किसी दूसरी इन्वेंटरी पर डिपेंड करेगी एक एक जामपल से इसको स इसके वारे कि नहीं बता सकते हैं कि हमको कितनी कार फ्यूचर में लगने वाली है अब दूसरा दूसरी चीज बात करें टायर्स तैर्स जो इस कार के है अब क्या आप इसको बता सकते हैं कि यह इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें पता नहीं कर सकते हैं कि हमको कितनी का लगने वाली कितनी भी लग सकती तो इसको निकालने के लिए है कैसे निकालेंगे फॉर कॉस्टिंग वरेरा यूज करके तो और हो हमारा जो similar अच्छों डिपन देसको कैसे तो यह म्हारी दो और होगे इंडिपेंडेंड ओर डिपेंडेंटन नेक्स बात करने जा रहे हैं इन्वेंट्री रिभाई होता क्या है हमें इसके बारेमें बद्द करेंगे कि यह लिए। होता है एक किुछ फिस्टम कि अ other system अब क्यों सिटम पी सिटम होता क्या है तो सबसे पहले इसकी नाम जान लेते हैं इसकी नाम से आपको गुछ आइडिया हो जाए एक और यह होता है फिक्ट ऑडर सिष्टम और यह होता है फिक्ट पेरियर्ट सबसे पहले इसके वैसे समझते हैं अब जैसे की हमारे जो इन्वेंटरी है वो लगतार खर्च हो रही है तो जब खर्च हो रही है तो हमको उसको फिर से और करना पड़ेगा तो और करेंगे तो कब और करेंगे तो इसको हम दो तरह से और कर सकते हैं या तो हम एक गेट बना जैसे हमको 30 दिन बाद और करना ही है कुछ भी हो जाए तो अगर इस इसमें हम एक पीर्ट दोना लेते हैं कि इस पीर्ट के बाद हमको और करना है तो हम इसको बोलते पी सिस्टम दूसरा सिस्टम हमारे पास यह हो सकता है कि जो हमारे पास इन्वेंटरी का एक लेवल बचे जैसे अगर कोई चीज अगर हमारे पास 50 बचती है तो उस 50 तक पहुचने के बाद हम उसको फिर से लुदें तो यह होग़े हमारा पास फिक्स ओडर वाला वाला मिस हमें एक तो हम उसको OUDER कर देते हैं और पी सिस्टम में हम एक पिरिड तीड कर लेते हैं कि हमगो इस में दिन बाद ही स को OUDER करना है। इन में से हम कोई भी सिस्टम सेट कर सकते हैं विद दिये इन रिटर के लिए इनके और की नाम बोलते हैं जैसे इसको TOOMIN system भी लोलते हैं तू बिन सिस्टम होता क्या है जैसे हमारे पास यह यहां से लिया गया है जैसे हमारे पास यह 50 है यह 500 है तो यह हमारे पास टोटल इन्मेंट इसनी है अगर हमारे पास यह 50 बचेगी अगर यह 50 बचेगी तो हम इसको फिर से ओडर कर देंगे इसको टू बिन सिस्टम बोलते ह कुछ भी नाम से इनो नाम से कुछ भी नाम से सकता है तो यहां पर यह ौगा है यही जो हता है क्यों काभण कर लेते हैं जो पी सिष्टम है क्यों सिश्टम है इंदोरं में सहे अच्छा कॉन से बुरा कॉन सा है क्या तो इसका एंसर कोई सा अच्छा भी नहीं कोई सा बुरा भी नहीं है वह सबसे पर गतें के वारे में to job be system है अगर पोकाम कर रहा है हमारे माली जी हमारे पास अगर दिमांडेत हमारी इं अजा चैनल भटड़ गई कि दीमारे छाथ गई तब होगा क्या अभिए सिस्टम तो बोल्ला कि कुछ एक फिक्स पे इ contextual के बाद ही दिमांडेट बढ़ चुकी है तो हमारे पास क्या होगा इन्वेंट्री सॉटेज हो जाएगा अब अगर इन्वेंट्री सॉटेज हो गया तो कम्पनी को नुक्सान होगा तो इसके लिए हम क्या करते हैं सेप्टी स्टॉक इसमें ज्यादा रखते हैं तो इन्वेंट्री सॉटेज हो जाएगा तो सेप्टी स्टॉक जादा रखना पड़ेगा अब सेप्टी स्टॉक जादा रखेंगे इससे होगा क्या हमारी जो हॉल्डिंग कॉस्ट है यह भी बढ़ जाएगी क्यों क्या हम कुछ एक्ष्टा मत्रेली आपर रख रहे हैं तो हमारी होल्डिंग यह भड़ जाएगी यह अग्योग हम की सिस्टम के भात में बात करें थिस्टो मिश्टी स्टिन आप करें और च्रेश इसमें होगा क्या कि हमारे पास जयसे यह गड़ सम pengos ribव बिन प hypoth, यहात् हफिवरे और करेंगे तो आवल तो और टींद उन्द 20 यह जबिसे मतलब है नहीं को सीज़े तृ यही इस चीद मिन्पी अच्छा रहेगा साइध इस पहरी सबस्तों जाकतै है रहा मला है लेकिन हिसमें होगा कि हमारी जो और कॉस्ट पर जाएगी कि हम कई वार इसको ओरडर कर रहे हैं तो अधिक ओर इंपीज कर जाएगी इस कैसमें तो यह हुआ मार पीश्य और क्यू सिस्ट्म यहां पर एक छी अर द्हुज्ट कि इसमें क्या है फिक्स ओडर में हमारा ओडर फिक्स होता है और टाइम वेरी करता है और इसमें क्या है हमारा जो पीडियाद हो फिक्स होता है और इसमें पीड़ में टाइम और जो हमारा ओडर है वो वेरी करता है यहाँ पर याद रखेंगे order vary करेंगा इसमें order fix होगा और इसमें time vary करेंगा इसमें time fix होगा तो यह हमारा हो गया inventory review system अब हम बात करेंगे inventory models के बारे में inventory models यह दो तरह के होते हैं पहला होता है deterministic और दूसरा होता है probabilistic हाँ यहाँ दोनों के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले इन दोनों में डिफ्रेंस क्या है यह समझते है deterministic में होता क्या है कि हमा जैसे हमारे पास दो time थे एक था demand दूसरा था lead time तो demand और lead time यह दोनों constant रहते हैं यह time के साथ change नहीं होते हैं दूसरा हमारा probabilistic है इसमें demand और lead time यह दोनों time के साथ change होते रहते हैं अगर यह दोनों change होते रहते है इसलिए प्रबिल Grade के तो अभी सारे मोडल है और इसमें भी कमा अब इन मॉडल के मुझे करें गार इन चलिया करते हैं अवीजका मॉडल से अब मॉडल से अब पर स्चार्ट तो सबसे पेले हम टर्म हमुज करेंगे capital D इसको हम यूज करेंगे demand कि रोब में demand per year तो हम D को उज़ करेंगे demand में demand जो हमारा per year कित्री demand होती इसको dollar 보시면 करेंगे next हमारा small d small d क्या हुदा हमारा daily जो हमारी demand होती है इसको हम small dc represent करेंगे इसको हम convert भी कर सकते हैं capital D में तो जो हमारे daily demand होती है इसको हम small dc represent करेंगे next हमारा होता है C C को हम बोलेंगे purchase cost purchase cost अब इसकी unit क्या होगी? rupees per unit यहापे unit भी आपको देखना क्योंकि इसको भी हम यूज करने वाले हैं next हमारा CO CA होता है हमारा order cost order cost per unit अब इसकी unit क्या होगी? rupees per order यह हमारी CAO की unit होगी इसको हम order cost भोलेंगे next होता हमारा CH तो यह होता हमारा holding cost holding cost जैसे मैंने पहले होता है इसको यूणित होगी रूपेज पर यूणिट पर टाइम इसको यूणिट यहापे जरूर देखना है यहापे इनकी unit को आप बिल्कुल भी दोखा नहीं खाएंगे यूट आपको याद रखने के निवेशल ने कापी यादा यूज आने वाली हैं और नेक्स्ट हमारा CS इसको हम बोलेंगे shortage cost shortage cost तो हमारी इसकी unit भी सेम रहेगी रूपेज पर यूणिट टाइम अब नेक्स्ट हमारा N है N हमारा क्या होता है number of order इसको हम N से डिफिजन करेंगे इसके बाद हमारा Q है Q है हमारा यह हमारा inventory size होता जो हम एक बार में ओडर कर रहे हैं उसको हम क्यों बोलते हैं inventory size इसको हम एक बार में जितना order करेंगे इसको हम क्यों से रिफिजन करेंगे तो अगर हम N की बात करेंगे तो हमारा N की वैलूर कित्ती है जाएगी फिर N का है number of orders in a year मतलब एक साल में कितने order कर रहे हैं उसको हम एंसरी ब्रेंट करेंगे तो हम यहां पर देख सकते हैं total demand हमारे पास इतनी है D और हमारे पास Q inventory size जो है एक बार में हम Q order कर रहे हैं तो हम को कितने order करने पड़ेंगे N order करने पड़ेंगे टोटल next हमारा T T का है time period तो T हमारा time period का है कौन से time period दो order के 20 का time मतलब एक order हमने किया अब दूसरे order हम जितने दिन बात कर रहे हैं उसको हम T बोलते हैं इसको हम year में ही देखते हैं इसको मंत में भी convert कर सकते हैं और days में भी कर सकते हैं तो यह हमारा होता है one upon N या फिर देखें तो QY D यह होता है हमारा T यह सब फर्मलों के यूशम करने वाले हैं आगे